भगवान विष्णु का मत्स्य अवतार सृष्टि के अंत में हुआ था, जब प्रलयकाल आने में कुछ ही वक्त बचा था। मनु जिनसे कि मनुष्य की उत्पत्ति हुई है, भगवान विष्णु के परम भक्त थे। एक दिन वह नदी के तट पर पूजन कर रहे थे। पूजन करते वक्त उनके हाथ में एक छोटी सी मछली आ गई। राजा ने उसे सुरक्षा से नदी में डाल दिया, परंतु वह मछली बोली, हे राजन, यहाँ पर बहुत बड़े बड़े जीव हैं, वह मुझे मारकर खा जाएंगे। मनु के हृदय में दया उत्पन्न हुई। उन्होंने उसे अपने साथ अपने कमंडल में ले लिया। कमंडल में डालते ही उस मछली का आकार बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगा और वह बोली कि यह तो मेरे लिए छोटा पड़ रहा है। मनु ने तो फिर उसे वहाँ से निकाल कर उसे मटके में शिफ्ट कर दिया। मटके में डालने पर भी उसका आकार ऐसे ही बढ़ने लगा। वह मछली बोली, हे राजन, ये यह भी मेरे लिए छोटा पड़ रहा है। तब राजा ने उसे वहाँ से निकाल कर सरोवर में डाल दिया। सरोवर पर डालने पर भी ऐसे ही उसका आकार बढ़ने लगा। तब राजा ने उसे सरोवर से भी निकाल कर फिर समुद्र में डाल दिया। समुद्र पर डालने पर भी उसका आकार ऐसे ही बढ़ता चला गया। तब राजा को आभास हुआ कि यह जीव कोई सामान्य नहीं है। तब वह हाथ जोड़कर उनसे बोले। तब भगवान विष्णु ने प्रसन्न होकर उनको दर्शन दिए और कहा कि सातवें दिन पृथ्वी पर प्रलय चक्र आने वाला है और सारे पर पानी पानी हो जाएगा। वहाँ पर एक नाव आएगी, तुम ऋषियों के साथ और औषधियों के बीज के साथ वहाँ मेरा इंतजार करना। ऐसे ही सातवें दिन फिर प्रलय आई और सारी पृथ्वी पर पानी पानी हो गया। तभी वहाँ पर पानी में एक नाव नजर आई। तब मनु ने भगवान विष्णु का ध्यान किया। तब ध्यान करने पर उन्हें मत्स्य रूपी भगवान नजर आए और रस्सी बनने के लिए वहाँ शेषनाग जी आ गए। उन्होंने शेषनाग को अपनी एक नाव के किनारे पर बांध लिया और दूसरे सिरे को उन्होंने मत्स्य भगवान के सींग पर बांध दिया। इस प्रकार भवसागर में मत्स्य भगवान उन्हें उनकी नाव को ले जाने लगे। इस प्रकार भगवान ने मनु की रक्षा की और उन्हें आत्मज्ञान भी प्रदान किया। भगवान विष्णु के मत्स्य अवतार की कथा आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें।